Hello B.Sc first year student, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे B.Sc 1st year Botany के फ़र्स्ट सेमेस्टर में आपका थ्योरेटिकल पेपर आता है Microbiology एंड plant pathology. दोस्तों, इस सेमेस्टर में आज हम एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे, Citrus canker disease, नींबू का कैंकर या खर्रा रोग। ये आपके plant pathology के अंदर आता है। यदि आप बीएससी के कॉन्सेप्ट को हिंदी में समझना चाहते हैं तो आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं। यदि आप न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अकॉर्डिंग जो बीएससी का नया सिलेबस लॉन्च हुआ है सेमेस्टर वाइज, अगर आप उसके अकॉर्डिंग पढ़ना चाहते हैं तो भी आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेडिंग डाल लीजिए Citrus canker disease. यह डिजीज़ सबसे पहले 1904 में एबे द्वारा जापान में देखा गया था। यह रोग संसार भर में यानी पूरे वर्ल्ड में नींबू वृक्ष उगाने वाले सभी क्षेत्रों में व्यापक रूप से पाया जाता है। तो जनरली ये जो है लेमन में ही Citrus canker disease हम पढ़ेंगे। ये अनेक देशों में गंभीर समस्या बना हुआ है, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो जाता है और भारत इसका सेंटर माना जाता है, भारत को इसका मूल स्थान माना जाता है। अब हम देखते हैं लक्षण, कैरेक्टर्स, या सिंपली मैं कहूँ कि क्या सिम्टम्स है, कैसे पता चलेगा कि यह रोग किसी प्लांट के अंदर हो चुका है, तो कैसे पता करेंगे? तो यह रोग पौधे की भूमि के ऊपर समस्त भागों को संक्रमित करता है। ये जो डिजीज़ है ये प्लांट का जो एरियल पार्ट है, एरियल पार्ट में बेसिकली प्लांट का लीफ आता है, फ्रूट आता है, स्टेम आता है, तो बेसिकली ये उन्हीं को इन्फेक्ट करता है। जो रूट वाला पार्ट है वो नहीं, उस उनको इफेक्ट नहीं करता, राइट। जनरली हम प्लांट में देखते हैं जो जड़ें होती है वो मिट्टी के अंदर पाई जाती हैं, राइट। तो इस तरह से जो ऊपर वाला जो एरियल पार्ट है जो कि हवा में एक्सपोज है, एयर में एक्सपोज है एरियल पार्ट, उसी में होता है। और एरियल पार्ट में basically stem and leaf and fruits आते हैं, तो ये उन्हीं को इन्फेक्ट करता है। तरुण पत्तियां, टहनियां तथा फल इससे शीघ्र ही प्रभावित हो जाते हैं, यानी बहुत जल्द इससे इन्फेक्ट हो जाते हैं। और सर्वप्रथम रोग के लक्षण पत्तियों की लोअर, जो निचली सतह होती है, जो लोअर सरफेस होता है, उसमें दिखाई देते हैं। पत्तियों की निचली सतह पर सर्वप्रथम छोटे-छोटे जल में water soaked and translucent spots बन जाते हैं, धब्बे बन जाते हैं, जो बाद में दोनों सतहों पर यानी दोनों सरफेस पर दिखाई देने लगते हैं। बाद में ये जो स्पॉट हैं वो सफ़ेद तथा धूसर रंग के हो जाते हैं, जिनकी सतह मध्य भाग में उठी हुई यानी कि रेज्ड कॉन्वेक्स सरफेस होती है, और अंत में मध्य से फट करके खुरदरे और क्रेटर लाइक हो जाते हैं। पुराने धब्बे कोरकी तथा भूरे हो जाते हैं। जो ओल्ड स्पॉट्स होते हैं वो एक कोरकी और ब्राउन कलर के दिखाई देते हैं, जो कि गुलाबी प्रतीत होते हैं। इन धब्बों के किनारे पीले उठे हुए तथा इनके चारों ओर जल में पीला एक घेरा एक होलो बन जाता है। फलों तथा टहनियों पर धब्बे यानी स्पॉट आपस में मिल करके एक बड़े विक्षत लेसिन्स दिखाई दिखाई देते हैं। ये अनियमित आकार के, इरेगुलर शेप के और अत्यधिक स्पष्ट, क्लियर एवं खुरदरे होते हैं। अधिक संक्रमण की दशा में जिस समय बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन हो जाता है, लीफ का अत्यधिक गिरना तथा टहनियों की चोटी का सूखना पाया जाता है। यानी जब बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन हो जाएगा तो पत्तियां गिरने लगती हैं, झड़ने लगती हैं।
और इनकी जो स्टेम होता है वो टहनियाँ जो होती हैं वो धीरे धीरे सूख करके टूटती हैं और नीचे गिर जाती हैं। फलों में अति त्वचा तक सीमित रहती हैं। इनके कैंकर में भी पत्तियों के समान होते हैं, लेकिन इनके चारों ओर पीला घेरा हेलो नहीं होता। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं डायग्राम नंबर 16 में Citrus canker, ये देख सकते हैं, ये canker disease यहाँ पर दिखाया गया है। ये इन्फेक्टेड एरियाज़ हैं, ये इसके फ्रूट है तो इन्फेक्टेड एरियाज़ दिखाए गए हैं, लीफ में इन्फेक्टेड एरियाज़ दिखाए गए हैं। तो इसी तरह से आप भी एग्जाम पेपर में एक्सप्लेन कर सकते हैं, डायग्राम रिप्रेजेंट कर सकते हैं किस तरह से Citrus canker disease fruit को और लीफ को या स्टेम को इन्फेक्ट करता है। ये जेंथोमोनास सिट्री होता है, राइट, जो बैक्टीरिया होता है जो इसको पूरी तरह से इन्फेक्ट करता है वो है जेंथोमोनास सिट्री। तो अब हम Citrus canker disease कोज करने वाले बैक्टीरिया जेंथोमोनास सिट्री के बारे में पढ़ेंगे। यह बैक्टीरिया छड़ आकार यानी कि रोड शेप्ड होता है, 1.5 टू 2.0 माइक्रोन इंटू 0.5 टू 0.7 माइक्रोन होता है और ग्राम नेगेटिव होता है और वायवीय होता है यानी कि एरियल होता है तथा एक पोलर कशाभिकीय होता है यानी फ्लैजिला इसमें प्रेजेंट होता है। और ये कैप्सूल बनाते हैं जबकि स्पोर्स नहीं बनाते, इन बैक्टीरिया में बीजाणु नहीं बनते। ये परपोसी में यानी कि होस्ट में एक तो स्टोमेटा के द्वारा एंटर करते हैं, दूसरा कहीं पर अगर डैमेज हो जाता है, कहीं पर घाव बन जाते हैं तो वहाँ पर ये प्रवेश करता है। यानी इसके ट्रांसमिशन के दो पैथ, दो रास्ते होते हैं, एक तो स्टोमेटा के द्वारा जो कि जनरली लीफ में पाया जाता है या फ्रूट्स के अंदर पाया जाता है या स्टेम में पाया जाता है, उन स्टोमेटा के द्वारा ये बॉडी के अंदर एंटर कर जाते हैं, सेल्स के अंदर पहुंच जाते हैं। ये जो है अंतरकोशिकीय अवकाशों यानी इंट्रासेलुलर स्पेसेस में तीव्रता से वृद्धि करके ये मिडल लैमेला को गला करके कॉर्टेक्स में स्थापित हो जाते हैं। एक बार फिर से इसको रिपीट किया जाए, जैसे कि मैंने आपको कहा ये स्टोमेटा के द्वारा प्लांट के अंदर ट्रांसमिट हो जाते हैं, पूरी तरह से अंदर चले जाते हैं सेल्स में, और सेल्स के अंदर पहुंचने के बाद जो सेल्स, सेल्स के बीच जो स्पेस रहता है उसको बोला जाता है इंट्रासेलुलर स्पेस। तो ये इंट्रासेलुलर स्पेस में बहुत तेज़ी से ग्रोथ करते हैं। ग्रोथ करने के बाद ये जो है मिडल लैमिला को गला करके कॉर्टेक्स में स्थापित हो जाते हैं। इनके संक्रमण करने के लिए, इन्फेक्शन के लिए इन्हें लगभग 20 से 30 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट होती है तथा 20 मिनट तक ये जो है नमी का परपोषी सतह पर होना एक फेवरेबल कंडीशन माना जाता है, एक अनुकूल परिस्थितियां मानी जाती है। ये इन्फेक्शन पत्तियों में 5 से 6 महीने और नीमजरीकृत भूमि में लगभग 52 दिन तक या अन्य नीमजरीकृत भूमि में लगभग 9 से 17 दिन तक जीवित रह सकते हैं। सो गाइज, अब हम बात करते हैं डिजीज़ साइकिल के बारे में। इस डिजीज़ का जो संरोप है, जो इनोक्यूलम है, वो रोगिल शाखाओं तथा पत्तियों से प्राप्त होता है। जीवाणु परपोषी में यानी बैक्टीरिया जो होते हैं वो होस्ट में प्राकृतिक छिद्रों यानी स्टोमेटा के द्वारा या वोन्ड्स के द्वारा यानी घाव जहाँ पर बन जाते हैं या कहीं पर पत्तियाँ या तने डैमेज हो जाते हैं उसके द्वारा ये एंटर कर जाते हैं, प्रवेश कर जाते हैं।
परपोषी में प्रवेश करने के बाद जैसे ही वो होस्ट के अंदर एंटर कर जाते हैं, इंट्रासेलुलर स्पेस में तीव्र गति से वो जो है वहाँ पर ग्रोथ करते हैं, राइट, जैसा कि हमने अभी जस्ट यहाँ पर डिस्कस किया। उसके बाद होस्ट सेल में जो मिडल लेमिला होता है उसको ये पूरी तरह से गला देते हैं और कॉर्टेक्स में ये स्थापित हो जाते हैं। इस अवस्था में संक्रमित अंगों पर कैंकर लेशंस उत्पन्न हो जाते हैं। उस समय जो है कैंकर लेशंस क्रिएट हो जाते हैं और इन लेशंस में बैक्टीरिया का कल्चर होता है। इनके एग्जीड्यूशन में अनेक बहुत सारे बैक्टीरिया होते हैं। रोग का जो प्रकीर्णन होता है वो जल, वर्षा, यानी कि रोग कैसे फैलता है एक प्लांट से, यानी एक प्लांट होता है जो स्वस्थ होता है, दूसरा प्लांट जो होता है वो डिजीज़ से ग्रस्त होता है, तो एक प्लांट से दूसरे प्लांट में कैसे इनका ट्रांसमिशन होता है, तो एक तो वाटर के द्वारा होता है या बारिश के समय, जिस समय बारिश होती है, बैक्टीरिया तथा मनुष्य के द्वारा भी हो जाता है। तो संक्रमण का के लिए नम वातावरण, एकदम मॉइस्चर इन्वायरमेंट तथा 20 से 35 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर आवश्यक होता है, नेसेसरी यानी कि नीड रहता है। संक्रमित पत्तियों में यानी जो इन्फेक्टेड लीफ होती हैं उनमें बैक्टीरिया 6 महीने तक जीवित रहते हैं और स्टेरिलाइज सोइल में लगभग बावन दिन तक ये जीवित पाए जाते हैं, जबकि अनस्टेरिलाइज जो मिट्टी में इनका जो जैविक जो जैविकता है वो केवल 9 से 17 दिन तक होती है। अब हम बात करते हैं इनके कंट्रोल के बारे में, इन्हें कैसे कंट्रोल किया जा सकता है जब ये इतने सारे डिजीज़ कोज कर रहे हैं, नुकसान पहुंचा रहे हैं। तो Citrus canker disease का जो नियंत्रण है, जो कंट्रोल है, वो निम्नलिखित विधियों से किया जा सकता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इनके कंट्रोल करने के बारे में कई तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगर एमसीक्यूज़ के माध्यम से क्वेश्चन आपके एग्जाम पेपर में आता है तो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, थ्योरेटिकली भी आपसे पूछा जा सकता है, तो आप लिखेंगे। नंबर फर्स्ट, रोगीली पत्ती को पूरी तरह से नष्ट कर दें, यानी जितनी भी पत्तियां आपको ऐसी दिखाई दे रही है जिन पे इस तरह के स्पॉट्स आपको दिखाई दे रहे हैं, सिम्टम्स आपको नज़र आ जाता है, ब्राउन कलर के धब्बे आपको नज़र आ जाते हैं, तो आप उन पत्तियों को पूरी तरह से लीफ को डैमेज कर दें, हटा दें वहाँ से और जला करके उनको नष्ट कर दें, ताकि यहाँ पर डिजीज़ का ट्रांसमिशन ना हो पाए। अगर एक बैक्टीरिया स्वस्थ प्लांट के अंदर पहुँच जाएगा तो तुरंत वो वहाँ पर भी डिजीज़ कॉज कर देगा। इसके बाद ट्राई करें रेजिस्टेंस वैरायटीज़ को यूज़ करें। अगर आप प्रतिरोधी किस्में यानी रेजिस्टेंस वैरायटीज़ का यूज़ करेंगे, इससे भी काफ़ी ज़्यादा कंट्रोल किया जा सकता है। रोपण से पूर्व पौधों को वन परसेंट बोर्दा मिश्रण यानी बोर्डियक्स मिक्सचर का छिड़काव करें। इससे क्या होगा कि जो स्टार्टिंग में जो बैक्टीरिया होगा वो ग्रोथ नहीं कर पाएगा और वो डेड हो जाएगा। ये रोपण से पहले आपको काम करना है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जब आप प्लांट को उगाते हैं तो उस समय डिजीज़ का ट्रांसमिशन बिल्कुल पॉसिबल हो जाता है। नंबर फोर पॉइंट, पौधों पर स्ट्रेप्टोमाइसिन 500 टू 1000 ppm, phytomycin phytomycin लगभग 2500 ppm आदि एंटीबायोटिक का छिड़काव करके इसको रोका जा सकता है, इसको कंट्रोल किया जा सकता है। तो ये हमने पढ़ा Citrus canker disease के बारे में, इसको कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, इसके क्या-क्या सिम्टम्स हैं। Thank you so much watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।